बटवारा दो मुलकों का कहते हैं कि हर बटवारा अपने पीछे कुछ विवादों को छोड़ आता है ऐसे ही कुछ विवाद भारत पार्क बटवारे के पीछे जुन्नमक हिंदुस्ट दोस्तो फिलम गदर टू साल गुन्दी सो एकतर में हुए भारत वा पागिस्तान के बीच हुए युद पे अदरित होने वाली है और दोस्तो फिलम गदर टू इन दिनों सुर्क्यों में बनी हुई है दोस्तो फैंस फिलम के टेलर का बेस सब्री से इंतजार कर रहे है दोस्तो मैं आपको बता दू गदर टू फिलम साल 2001 में आई फिलम गदर का सिक्वल होने वाली है दोस्तो फिलम में एक बार फिर से सकीना वै तारा सिंग की रोमेंटिक जोगी देखने को मिलनी वाली है जैसा कि हम सभी जानते हैं फिलम को डारेक्ट अनिल शर्मा कर रहे हैं वाद दोस्तो फिलम की शुटिंग 90% पूरी हो चुकी है दोस्तो फिलम के बारे में एक बड़ी खबर सामने निकल कर आ रही है फिलम के मेकर्स गंतंतर द्यूर्स के मोके पर फिलम के बारे में एक बड़ी एनाॉसमेंट करने वाले हैं दोस्टो रूमर्स की माने तो फिलम का ट्रेलर वा टीजर 26 जनावरी को देखने को मिल सकता है और दोस्तो ये खबर सनी देवल के फैंस के लिए और दोस्तो ये खबर किसी न्यू यर्ग गिप्ट से कम नहीं है दोस्तो बात करे फिलम की इस्टार कास्ट की तो फिलम में सनी देवलवा अमिशा पटेल ये साथ उनका ओन स्किन बेटा चराणी जीत तो आपको यादी होगा दोस्तो जिसकी बोलेपन की एक्टिंग के सभी लोग दिवाने हो गए थे अब दोस्तो फिलम गदर टूम में चराणी जीत बड़े हो चुके हैं जिहां दोस्तो अब फिलम में उतकर्स शर्मा भी लीड रोल में दिखाई देने वाले हैं इसके अलावा फिलम में अनिल जोर्ज, पनी स्वादवा और सिमरन कॉर्भी फिलम में मुख्य भूमिगा में दिखाई देने वाली है दोस्तो बात करे फिलम की स्टोरी के बारे में तो फिलम एक एक्शन ठिलर होने वाली है जो की साल 1931 में हुए इस बार दोस्तो फिलम में तारा सिंग अपने बेटे को बचाने पाकिस्तान जाने वाले हैं जो की वोर में ही पस जाता है दोस्तो अगर बात करे फिलम सनिमा ग्रो में कब तक आने वाली है तो साल 2023 पंदरा अगस्त के दिन सनिमा ग्रों में देखने को मिलने वाली है फिलम गदल टू दोस्तों एक बार फिर से आप सकिना बार तारा सिंग की रोमेंटिंग जोरिल को देखने के लिए इतने क्रिजी हो फ्लिस कमेंट में जरूर शेर करें